हेलो दोस्तो आशा करता हूँ आप सभी सोस्त होंगे तो दोस्तो अपनी इस वीडियो में आपको बता हूँ का भारत और इंगलेंड के 20 खेले गए 30-20 के बारे में जोकी खेला गया 10 जुलाई संडे को नॉटिंगम में तो आइए शुरू करते हैं तो दोस्तो भारतिय टीम यह मैच जरूर हारी लेकिन इसमें बहुत सारे पॉजिटिफ रहे और अशा लगा है नहीं किम मैं दो कहा रहा हूँ आप एप में था क्यों चाहिए रहा हूँ और आप भी शायव समझ रहाँ ढ़िकर नहीं किसिनिक की बात कर लहा हूँ लेकिन पहले शुरूआ करते हैं म लेकिन अगले दस ओवर में एक सो उनक्ते सरन मनाई तो भाती इटिंग के अगर करें सर जड़े जाब होती महंगे सावित हुए पेंतालिस रन चार ओवर इसके से वह बात करें उम्रान मलिक चार ओवर चार ओवर चार ओवर चार ओवर पॉटी फीड़ा इन दोनों को एक एक विगे जरूर मिली लेकिन ज्यादा एफेक्टिव नहीं लिए इसके सिवा आर् बनाने थी लेकिन रिशाब पंतेश बार आतरी एक रन पे आउट हो गए और उसके बाद हमारे तो सबसे स्टार खिलाडी जो की समय है बहुत ही बुदी फॉर्म में रोहिष शर्वा और विराड कोली दोनों ही 11-11 रन पे आउट हो गया और ये ये तो हुना ही था क्योंकि अब इसके बाद चमके सुर्रे कुमार यादा स्काई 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 दर लिमिट जी हां बहुत ही अच्छे पच्पन बॉलो में 117 रन बना अगर हम बात करें चौद के लगाए चक्चे भी अच्छे लगाए और बहुत ही अच्छी निंग खेली और जो भारत पाच ओर में लगबग 30 रन था उनको 10 ओर में अच्छी तक लेखे गए 15 ओर में देट सो रन लेके गए और एक तैसा लिगर लगए और पाच ओर में श्यासर पर नम जाएगे लेकिन तभी श्रेया साइर भी आउट होगाई 23 बॉलो में अठाई साथ बॉलो में 6 रन मना बाए जैड़े लेकिन चार बाच बॉलो में 7 रन मना खे रहा है तो अकेले खड़े रहे और बहुत भी अच्छी फाइटिंग नौ खेली टी-टोंटी क्रिकेट की अगर हम बात करें चेस करतो यह बेस्ट फाइटिंग नौक की 117 रनों की सेकेंड बैस स्कोर बना रोई शर्म गाई 118 भा है ऐसे हाई स्कोरिंग मैं बाइस रन दी है मातर चार हो रहें तीन विगेट लिए विली और जॉर्डन की भी अच्छी फॉर्म जारी है उनको भी दो-दो विगेट मिले तो भारत 198 रन ही बना पाया और 17 रन से मैच हार गया लेकर काफी पोजिटिव रहे और सीरीज भी हम जीते वर्ल्ड कप के बाद अगर हम बात करें तक 6 सीरीज हुई है और एक भी सीरीज हम आरे नहीं है पहले तीन सीरीज लगातार जीते है न्यूजी लैंड वेस्टेंडी श्रीलंका से साउथ अपरिगा से टाई रही लैंड से हार्दी पांडिया ने जितवाया और अब इसके बाद अगर हम बात करें तो आखरी सीरीज में भी हमें जीत मिलिया इंगलेड में लगाता अगर हम बात करें पिसली दो सीरीज हम जीत चुके है निक्यों तो अब दूसरे भारती खिलाडी वेराट कोली के बाद जिनोंने तीन से जादा मैंड नौधा सीरीज दिए जिसके सिवा रोई शर्वार दो और बोने शर्कुमार तीन और पास्टो डिलेवरी डालने वाले ऐसे पहले गेम बात बने हैं डॉट डिलेवरी पावर प्लियोवर्स वगर बात करें अनफॉर्चुनेटली रिकी पॉंटिंगा रिकॉर्ड एक बार फिर से तूटने से रह गया हम बात करें तो बीस मैच उनका वर्ल्ड रिकॉर्ड था जीतने का 2003 में और रोई शर्वा गी 19 रहे तो एक छोटा सा दुख जरूर हुआ और वो हमेशा ही पता नहीं क्या होता है कि जब हम सो इस प्यार के धोनी प्रॉफी जीतने पॉंटेंगा रिकॉर्ड तो धोनी नहीं जीत पाते हैं विराट कोली का 71 सदक 3 साल से नहीं आ पाया क्योंकि 71 रिकी पॉंटिंग की बराबरी करने के लिए पता नहीं क्या होता है कि रिकी पॉंटिंग से हमेशा ही थोड़े से पीछे रहा जाते हैं लेकिन हमारे रिकॉर्ड वी वर्ल्ड रिकॉर्ड होते हैं तो वेल्ड़न रोई शर्वा आपको क्या आपने लगातार 19 मैंच अपनी कप्तानी में जीते जिसमें 14 टी 20 में थे व और इसके से बहुत मज़ा आएगा तो बात करेंगे उसकी जल्दी तब तक आप इंजॉय कीजिए और फिर वंडे सीरीज का मज़ा लीजेगा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलेगा चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलेगा जैहिंग